नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपके अपने चैनल Fantasy Win Prediction में। तो दोस्तों मैं जो मैच कवर करने वाले हैं नेशनल टी ट्वेंटी कप का सेकंड मैच है, जो कि दोस्तों पे खेला जाएगा B A L versus C E P teams के भी डीप करेंगे इस वीडियो में। फुल स्टेट्स परसेंट फो। दोस्तों यहाँ पे जो मैंने स्टेट्स मेंशन किए हुए हैं, ये स्टेट्स लास्ट सीजन के हैं। लास्ट सीजन दोस्तों टूर्नामेंट सितंबर अक्टूबर में खेला गया था। तो उस टूर्नामेंट के अंदर कौन सा प्लेयर का क्या बैटिंग पोजीशन था, कौन सा बॉलर कितने ओवर की बॉलिंग कर सकता है, चार ओवर आज के मैच में कौन सा बॉलर आपको बॉलिंग करके देने वाला है, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो से मिलेगी। हालांकि दोस्तों कुछ प्लेयर ऐसे भी इस साल इस टूर्नामेंट में खेल रहे हैं जो कि लास्ट सीजन इस टूर्नामेंट का हिस्सा नहीं थे। दोनों टीमों को मिला के तीन चार प्लेयर ही ऐसे हैं, तो उनका मैंने ओवरऑल स्टेट्स लिख दिया। जैसे यहाँ से हो गए असद शफीक, ये दोस्तों लास्ट सीजन इस टूर्नामेंट नहीं खेले थे, तो इनका ओवरऑल स्टेट्स लिख के मैंने यहाँ पे ओ मेंशन कर दिया, जिससे आपको समझने में आसानी हो। बाकी दोस्तों इस टीम में एक प्लेयर और है, यहाँ से दिख रहे होंगे हसीबुल्ला, जो कि अंडर नाइनटीन का प्लेयर है और लास्ट सीजन ये भी दोस्तों इस टूर्नामेंट का हिस्सा नहीं था, तो इसका भी लिस्टे का स्टेट्स मिला हुआ है। बाकी दोस्तों दो प्लेयर इस टीम में है, मैं आपको वो भी अभी कंफर्म कर दे रहा हूँ। एक तो यहाँ से दो दोस्तों का जुनैद अली, जो कि एक विकेट कीपर बल्लेबाज हैं, बहुत नीचे खेलते हैं, ये भी लिस्टे अभी तक खेले हुए हैं। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ से अहमद दनियाल हो गए, इन्होंने भी लास्ट सीजन इस टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट नहीं किया था। तो ये कुल चार प्लेयर हैं प्लेयर हैं जो कि लास्ट सीजन इस टूर्नामेंट में नहीं खेले थे। बाकी के जो सारे प्लेयर के स्टेट्स हैं, लास्ट ईयर जो ये टूर्नामेंट हुआ था उसके स्टेट्स हैं, तो आपको पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो से मिलने वाली है। और दोस्तों हमारा इस मैच का टीम कॉम्बिनेशन क्या रहने वाला है वो भी आपको इस वीडियो से मिलेगा। बस आपने क्या करना है, वीडियो को लाइक जरूर कर देना, क्योंकि आपका एक लाइक हमें बहुत उत्साहित करता है कार्य करने के लिए। दोस्तों हमारा जो फाइनल अपडेट आपको मिलने वाला है, जो हमारी फाइनल टीम मिलेगी आफ्टर टॉस, वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। तो यदि आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया था तो तुरंत ज्वाइन कर लीजिए। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम का, क्लिक करिए और तुरंत टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए। दोस्तों यदि कभी कभार लिंक वर्क ना करे तो फिर आप टेलीग्राम पर सर्च करके भी चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। अपने टेलीग्राम ऐप पे जाकर सर्च कर लीजिए at the rate real F W P, आपको Fantasy Win Prediction का चैनल दिख जाएगा। उन्नीस हज़ार दो सौ के आसपास सब्सक्राइबर का चैनल होगा, वही हमारा एकमात्र रियल चैनल है और उसी चैनल को आप ज्वाइन करिएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मैच की। तो मैच अब से कुछ देर बाद दोपहर में दो बज के तीस मिनट से स्टार्ट होगा और दोस्तों मैच होने वाला है रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम, रावलपिंडी के अंदर मैच खेला जाएगा। यदि बात करें दोस्तों एक विकेट की, तो यहाँ का विकेट ओवरऑल बैलेंस होता है। फर्स्ट इनिंग पे दोस्तों यहाँ का एवरेज स्कोर भी वही एक सौ चालीस के आसपास रहता है और यहाँ का दोस्तों ओवरऑल दोनों इनिंग्स का मिला के एवरेज स्कोर वही एक सौ चालीस से एक सौ साठ के बीच का रहता है। तो आप दोनों इनिंग में यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा एडवांटेज नहीं है, बैटिंग फर्स्ट हो या सेकंड हो, क्योंकि दोपहर का मैच है और शाम तक खत्म भी हो जाएगा, तो ना तो कोई ड्यू वाला कोई चांसेस है। तो ओवरऑल आप बैलेंस विकेट मान के अपनी टीम क्रिएट करिएगा। हालांकि दोस्तों यहाँ पे जो बी एल की टीम दिख रही है ये मुझे थोड़ा सा कमजोर लग रहे हैं, क्योंकि दोस्तों सामने वाली जो टीम है उसके पास उनका बैटिंग बहुत ज़्यादा मजबूत है, स्पेशली दोस्तों इनका टॉप फोर। एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ दे दूँ, शोएब मलिक को मैंने अभी प्लेइंग इलेवन में रखा हुआ है, लेकिन दोस्तों जब एशिया कप में जो इंडिया और पाकिस्तान का अट्ठाईस अगस्त को मैच हुआ था उस टाइम वो दुबई में थे, इंडिया पाकिस्तान का मैच देख रहे थे, हालांकि किसी टीम का स्क्वाड का हिस्सा नहीं थे, बैठ के देख रहे थे। अभी वो पाकिस्तान आ गए हैं, टीम से जुड़े हैं कि नहीं जुड़े इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। यदि शोएब मलिक नहीं खेलेंगे तो आफ्टर टॉस हम चेंज कर लेंगे, हालांकि ये खेलेंगे भी तो नंबर चौथा पाँचवा ही बैटिंग ऑर्डर इनका रहने वाला है। तो ये इनकी इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी। स्टार्ट करते हैं बीएल की तरफ से आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे असद शफीक, उनके साथ ओपन करने आएंगे अब्दुल्ला अब्दुल वाहिद बंगालजई। बात करें दोस्तों असद शफीक की, ओवरऑल स्टेट्स है इनका टी ट्वेंटी का एक सौ दो मैचेस के अंदर बाईस सौ करीब रन है, पच्चीस का एवरेज है, पाकिस्तान के लिए भी खेल चुके हैं, क्लास प्लेयर है, हालांकि थोड़ा सा स्लो खेलते हैं, बहुत ज़्यादा अटैकिंग नेचर के बल्लेबाज नहीं, लेकिन ओपन करते हैं तो ठीक ठाक से भी आपके लिए रहने वाले हैं। आप एज अ प्लेयर लेना चाहें ले सकते हैं। 25 का ही एवरेज है, कोई बहुत बड़ा एवरेज नहीं है, लेकिन एक तरफ से रुक रुक के ठीक ठाक सा स्कोर कभी भी कर सकते हैं। तो एक आज जेल में आप जरूर ट्राई कर लीजिएगा। इनके साथ ओपन करने आएंगे Abdul Wahid Bangalzai, right hand batsman, last year PSL का भी हिस्सा थे और इस नेशनल टी ट्वेंटी कप में लास्ट ईयर 10 मैचेस के अंदर 232 रन किए थे, 25 की एवरेज से। बैटिंग सेक्शन में बहुत कम सिलेक्शन है, यदि थोड़ा सा रिस्क लेना चाहें तो स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो, लंबे लंबे छक्के मारने के लिए जाने जाते हैं, या फिर आप स्मॉल लीग में नहीं रिस्क लेना चाहते तो ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करिएगा, अच्छी पिक रहेंगे, ओपन कर सकते हैं आज के मैच में। वन डाउन बैटिंग करते हुए देखेंगे Shan Masood, left hand batsman, कमाल के प्लेयर हैं दोस्तों। पीएसएल के अंदर हमेशा अच्छा स्कोर करते हैं और टॉप फाइव रन स्कोरर में तो रहते ही हैं पीएसएल के अंदर। दूसरी बड़ी बात, लास्ट सीजन इनका बिल्कुल भी अच्छा नहीं गया था। नेशनल टी ट्वेंटी कप में लास्ट सीजन दस मैच के अंदर सिर्फ एक सौ छियासठ रन किए थे सत्रह की ओर से, बहुत बुरा हाल था, लेकिन ऊपर खेलते हैं, सब लोग कैप्टन करके जा रहे हैं। Last year national T twenty cup के अंदर परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं था, लेकिन फिर भी मेरा सजेशन है अपनी टीम में जरूर रखिए, क्योंकि बड़ा प्लेयर है, कभी भी अच्छी नहीं खेल सकती। हालांकि यदि आप लोग थोड़ा सा रिस्क लें, मतलब सेफ खेलते हो, सिलेक्शन बेस खेलते हो तो कैप्टन करिएगा, थोड़ा सा रिस्क लेना चाहे तो एज अ प्लेयर रखिए। सीबीसी के लिए मैं सजेस्ट नहीं करूंगा स्मॉल लीग पे। स्मॉल लीग पे वैसे मैं किसी डोमेस्टिक के अंदर किसी बल्लेबाज को कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए सजेस्ट नहीं करता। ऑलराउंडर्स पे हम ज़्यादा विश्वास करते हैं, स्पेशली डोमेस्टिक मैचेस हो रहे हैं तो। तो जैसे यही सजेशन है मेरा कि आप ग्रैंड लीग पे कैप्टन बनाएं, स्मॉल लीग में एज अ प्लेयर रखें। टू टू डाउन बैटिंग करते हुए देखेंगे हसीबुल्ला। अब दोस्तों left hand batsman wicket keeper बल्लेबाज है। अब दोस्तों लिस्ट के अंदर इस बंदे ने ओपन करा हुआ था, लेकिन दोस्तों इस टीम के पास ऑलरेडी दो ओपनर हैं, अब्दुल वाहिद बंगालजई और ऐसे असद शफीक। अब दोस्तों असद शफीक भी ओपन करते हैं, अब्दुल वाहिद बंगालजई तो पीएसएल में भी ओपन करते हैं, और ऐसे हसीबुल्ला लिस्टे के अंदर, लिस्टे है एक पचास ओवर का जो डोमेस्टिक गेम होता है उसे लिस्टे बोलते हैं, तो लिस्टे के अंदर हसीबुल्ला भी ओपन करते हैं। तो इन तीन में से कोई दो ओपन करेंगे, जो बचेगा नंबर चार खेलेगा, क्योंकि नंबर तीन शान मसूद का भी लगभग कंफर्म रहता है। तो मुझे लग रहा है कि अभी तक हसीबुल्ला एक अच्छे लेवल पे टी ट्वेंटी गेम नहीं खेले हुए हैं, क्योंकि ये पाकिस्तान अंडर नाइनटीन के लिए भी वर्ल्ड कप का हिस्सा थे। तो लिस्टे के अंदर दोस्तों उन्होंने बारह मैच के अंदर छः सौ चौदह रन किए थे, पचपन की वजह से कमाल के बल्लेबाज है। लिस्टे के अंदर इनका हंड्रेड भी है। तो ओवरऑल देखेंगे तो अच्छी पिक रहेगी। अपनी टीम में as a player wicket keeping section से आप जा सकते हो, क्योंकि नंबर चार से नीचे नहीं आएंगे, ऊपर के बल्लेबाज हैं। नीचे देखेंगे दोस्तों Haris Sohail, left hand batsman, left orthodox bowler, कुछ टाइम पहले पाकिस्तान से भी खेला करते थे और लास्ट ईयर सात मैच के अंदर निन्यानवे रन किए और तीन विकेट चटकाए, नौ ओवर की बॉलिंग सात मैच के अंदर कराई। बैटिंग ऑर्डर पाँचवां आसपास हो सकता है, बैट फर्स्ट में ट्राई कर सकते हो क्योंकि लास्ट में हार्ड हिटिंग कर सकते हैं नंबर पाँच के आसपास, साथ में एक आध दो ओवर कभी कभार बॉलिंग भी कर जाते हैं। लास्ट ईयर नौ ओवर की बॉलिंग कराई थी, यहाँ पे तीन विकेट लेने में सफल रहे थे। हुसैन तलत की बात करें, left hand batsman, right hand medium pace bowler Hussain Talat, Haris Sohail दोनों ही पार्ट टाइम बॉलर हैं और दोनों ही का बैटिंग पोजीशन पाँचवा छठवां रहने वाला है। हुसैन तलत ने बारह मैच के अंदर दो सौ पचपन रन किए थे, बैटिंग से अच्छा किया था और एवरेज थोड़ा इसलिए ज़्यादा है कि वो नीचे हार्ड हिटिंग करते थे तो थोड़ा सा not out भी रहते थे, इसलिए एवरेज बढ़ जाता है।
और बारह मैच में इनको सिर्फ चार विकेट मिलते हैं। सबसे बड़ी बात बारह मैच में उन्होंने सिर्फ नौ ओवर डाले थे। हैरी सोल ने तो सात मैच में नौ ओवर डाले थे, मतलब उनसे भी कम बॉलिंग की थी। तो बॉलिंग के चांसेस बहुत कम रहेंगे हुसैन तलत के, इसलिए बैट फर्स्ट में एक आज जीएल में ट्राई करिए। स्मॉल लीग मुझे रिस्की लग रहे हैं, हालांकि देखना पड़ेगा फिर इस टीम में कितने बॉलर खेल रहे हैं, कितना और चांसेस इनका बॉलिंग का बन रहा है, तो उस हिसाब से आप ट्राई कर सकते हो। अमाद भट्ट बहुत अच्छे अच्छे हिटर हैं और साथ में विकेट टेकिंग बॉलर हैं, राइट हैंड मीडियम पे से बॉलिंग करते हैं। लास्ट सीजन आठ मैच के अंदर एक सौ नौ रन किए थे और आठ मैच के अंदर उन्होंने दस विकेट चटकाए थे छब्बीस ओवर डाल के। तो आपको ये लगभग तीन से लेकर चार ओवर के आसपास बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे, प्लस लास्ट में आके यदि बैट फर्स्ट हुआ तो हिटिंग कर सकते हैं और बॉल फर्स्ट हुआ तो डेथ में भी डाल सकते हैं। तो कैप्टन वाइस कैप्टन बिल्कुल आप बना सकते हो, बैटिंग बॉलिंग दोनों पॉइंट दे सकते हैं क्योंकि इनको भी हिटिंग के लिए कभी भी प्रमोट कर देती है team. Kashif Bhatti left orthodox last season दस मैच के अंदर तैंतीस ओवर डाल के दस विकेट निकालते हैं, अच्छी पिक रहेगी, तीन ओवर तीन से चार ओवर डाल सकते हैं, एक आज जीएल में जरूर ट्राई कर ले कर लीजिएगा, तीन ओवर के आसपास तो जरूर कराएंगे। यासिर शाह लेग स्पिनर, कुछ टाइम पहले पाकिस्तान के लिए भी खेला करते थे, लेकिन अभी पाकिस्तान की नेशनल टीम में तो नहीं खेलते, लेकिन हाँ डोमेस्टिक के अंदर खेलते रहते हैं। और ला, जो लास्ट ईयर उन्होंने तीन मैच खेले थे सिर्फ, वहाँ पे उन्होंने पाँच विकेट चटकाए थे, बारह ओवर की बॉलिंग कराई थी, पूरे चार ओवर डाले थे। तो यहाँ पे भी आपको चार ओवर इनसे देख सकते हैं। तो यासिर शाह को जरूर ले लीजिएगा, एक्सपीरियंस स्पिनर है। लेग स्पिनर मतलब पेसर्स का क्या होता है, जैसे जैसे उनका एज बढ़ता है, जैसे जैसे एज बढ़ता है, बोला जाता है कि जैसे उनका एज बढ़ेगा तो उनका क्या होता है कि उनका मतलब विकेट टेकिंग जो नेचर है उनका थोड़ा सा कम हो जाता है। लेकिन स्पिनर्स का क्या बोला जाता है, जैसे जैसे उनका एज बढ़ता है, जैसे जैसे उनको एक्सपीरियंस आता है तो और भी खतरनाक हो जाते हैं। तो यासिर शाह एक अच्छी पिक हो सकते हैं स्पेशली डोमेस्टिक लेवल पे। नीचे देखेंगे दोस्तों Junaid Khan left arm pacer wicket taking nature के बॉलर हैं। लास्ट सीजन नौ मैच के अंदर ग्यारह विकेट चटकाए थे, लगभग तीस ओवर की बॉलिंग कराई थी, तीन से चार ओवर आप इनसे भी देख सकते हैं। खुर्रम शहजाद तीन ओवर के आसपास कर सकते हैं, राइट आर्म मीडियम लास्ट गेम में चार ओवर डाल के पाँच विकेट निकाले थे। बेंच में दोस्तों इनके कुछ प्लेयर है, पाँच पंद्रह नंबर का स्क्वाड है, ये चार आपको बेंच में देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों आपके सामने परफॉर्मेंस है, आप देख लीजिए बलूचिस्तान का expected playing eleven with batting order लगभग आपको देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस मैच की जो हमारी दूसरी टीम रहने वाली है सीईपी की। लेकिन उससे पहले आपको बता दूं मैच का फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलने वाला है। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में लिंक है, क्लिक करके तुरंत टेलीग्राम से जुड़ जाएं। दोस्तों इस टीम की तरफ से आपको ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे अब्दुल्ला शफीक और उनके साथ ओपन करने आ सकते हैं तैयब ताहिर। तीसरा ओपनर है अहमद सज्जाद। इन तीनों में से कोई दो ओपन करेगा मैं बिल्कुल भी नहीं कर सकता कौन दो ओपन करेंगे, इसलिए दोस्तों क्योंकि लास्ट सीजन दोस्तों क्या था कि जो तीनों ये जो प्लेयर थे जब जो भी अपनी टीम के लिए खेले थे, तीनों ने अपनी अपनी टीम के लिए ओपन किया था। तैयब ताहिर ने लास्ट ईयर सिर्फ चार मैच खेले थे जहाँ पे एक सौ तिरानवे रन किए थे, सेवेंटी प्लस की एक इनिंग थी और यहाँ पे अड़तालीस का इनका बैटिंग एवरेज था। चार के चारों मैचेस में ताहिर ने ओपन करा हुआ था। अब्दुल्ला शफीक तो पीएसएल के अंदर भी ओपन करते हैं और उसके बाद अहमद शहजाद भी ओपन ही करते हैं। लास्ट सीजन भी ऑलमोस्ट सारे मैच ओपन किया था, लेकिन पीएसएल के अंदर कभी-कभी नंबर तीन पे खेल जाते हैं, इसलिए मुझे लग रहा है अहमद शहजाद को ही नंबर तीन पे आना चाहिए, एक्सपीरियंस प्लेयर है। अब्दुल्ला शफीक ने दोस्तों लास्ट सीजन सात मैच के अंदर दो सौ उनसठ रन किए थे, सैंतीस की ओर से राइट हैंड बैट्समैन है। ये तो मुझे लगता है कंफर्म ओपन करेंगे क्योंकि टेक्निकल प्लेयर है, क्लास है इसके अंदर, तो पावर प्ले आके अच्छा स्कोर भी कर सकते हो, एंकर भी कर सकते हैं लंबी इनिंग का। ताहिर एक हिटर बल्लेबाज है, right hand batsman, attacking nature से बैटिंग करते हैं। लास्ट ईयर चार मैच के अंदर एक सौ तिरानवे रन किए थे, लगभग पचास के आसपास का एवरेज था। तैयब ताहिर, अब्दुल्ला शफीक दोनों का सिलेक्शन बहुत कम है, दोनों ही बेहद इंपॉर्टेंट रहेंगे। सैंतीस और अड़तालीस बैटिंग तो इनका देखिए कमाल की इनिंग कोई भी खेल के जा सकता है, तो इन दोनों को जरूर ट्राई करिएगा। सामने की बॉलिंग में अच्छी है लेकिन उतना बहुत दम नहीं है। अहमद शहजाद की बात करें दोस्तों लास्ट सीजन तो भाई टॉप फाइव रन स्कोरर में से तीसरे चौथे या पाँचवें नंबर पर थे। ग्यारह मैच के अंदर तीन सौ चौवालीस किए थे, इकतीस की वजह से मस्त मस्ट है लास्ट सीजन अच्छा फॉर्म गया था, अच्छा गया था national T twenty cup. Important है कि अहमद शहजाद को भी जरूर ट्राई करेगा। शोएब मलिक दोस्तों राइट हैंड बैट्समैन, अब लास्ट ईयर दोस्तों सात मैच के अंदर इन्होंने दो सौ पच्चीस किए थे, लेकिन इनका एक माइनस पॉइंट क्या है मैं आपको क्लियर कर दूँ। एक मुझे ये लग रहा है कि बैटिंग सेकंड होगा तो इनका टॉप थ्री बहुत खतरनाक मुझे लग रहा है, हो सकता है उतना बैटिंग ना आए। तो यदि शोएब मलिक खेलते हैं तो बैट फर्स्ट में ट्राई करिएगा। अब खेल ना खेलने का एक थोड़ा सा ये भी चांस है क्योंकि अट्ठाईस अगस्त को जो इंडिया पाकिस्तान का मैच हुआ था उसमें मैंने इनको देखा था, ये मैच देख रहे थे दुबई के अंदर, तो अभी वहाँ पे पाकिस्तान पहुँचे हैं, टीम से जुड़े हैं कि नहीं जुड़े कोई अपडेट नहीं है। तो यदि खेलते भी हैं तो फिर बैट फर्स्ट ही ट्राई करिएगा, बैट सेकंड रिस्की रहेंगे। बैट सेकंड होता है तो एक आध जीएल में ही ट्राई करें। नीचे देखेंगे Qasim Akram, right hand batsman off break bowler. दोस्तों लास्ट सीजन दस मैच के अंदर उन्होंने सड़सठ रन किए थे, ग्यारह विकेट चटकाए थे, लेकिन दस मैच में सिर्फ सोलह ओवर डालते, मतलब दो ओवर के आसपास ही हम इनसे देखेंगे, इससे ज़्यादा बॉलिंग नहीं करेंगे। इसलिए बैट फर्स्ट में ट्राई करिएगा, क्योंकि नंबर पाँच के आसपास बैटिंग कर रहे हैं, प्लस बैटिंग भी आ जाता है। दोस्तों ये पाकिस्तान के अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप टीम का हिस्सा भी थे, काफ़ी अच्छा वर्ल्ड कप के अंदर इनका रिकॉर्ड था, बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर रहे थे। हालांकि दोस्तों बॉलिंग कम करते हैं लेकिन विकेट लेके जाते हैं, जब भी आते हैं विकेट निकालते हैं, तो एक अच्छी पिक रहेगी, बैट फर्स्ट में जरूर ट्राई करेगा, ऑफ ब्रेक बॉलर है, कुछ ओवर की बॉलिंग जरूर करेंगे। बात करें दोस्तों फ़हीम अशरफ की, left hand batsman right medium base bowling करते हैं। लास्ट सीजन दोस्तों ग्यारह मैच में उन्होंने सिर्फ चौंसठ रन बनाए थे, बैटिंग से कुछ खास नहीं कर पाए थे, लेकिन ग्यारह मैच के अंदर नौ विकेट चटकाए थे, अड़तीस ओवर डाल के, तीन से लेकर चार ओवर बॉलिंग करेंगे, साथ में बैटिंग से बैकअप रहता है। बैट फर्स्ट होगा तो बैटिंग जरूर आएगा, तो हिटिंग करके अच्छे खासे रन भी बना सकते हैं, पंद्रह बीस कभी भी कर सकते हैं, तो कैप्टनसी के एक बढ़िया ऑप्शन रहेंगे, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं। जुनैद अली इनके विकेट कीपर बल्लेबाज, ज़्यादा उम्मीद नहीं करिएगा क्योंकि दोस्तों अभी तक टी ट्वेंटी खेले नहीं है, लिस्ट के अंदर भी कुछ खास नहीं कर पाए हैं। लिस्ट के अंदर बत्तीस मैच के अंदर छः सौ करीब रन, सिर्फ उन्नीस के एवरेज है, और लिस्ट के अंदर उन्नीस के एवरेज तो बहुत ही बेकार होता है। लिस्ट में तो लोगों का चालीस पचास का एवरेज रहता है। आसानी से छोड़ दीजिए, ना स्मॉल लीग ना ग्रैंड लीग कहीं नहीं ट्राई करना, इनको आंख बंद करके निकाल देना है टीम से। मोहम्मद फैजन की बात करें दोस्तों, अब राइट आर्म मीडियम है, लास्ट ईयर चार ओवर के चार मैच के अंदर दस ओवर की बॉलिंग करा के तीन विकेट निकाले थे। एक आज जीएल में जरूर ट्राई करिएगा, दो ओवर के आसपास डाल सकते हैं, दो तीन ओवर। वहाब रियाज बहुत अच्छे पेसर हैं, लास्ट ईयर दोस्तों बारह मैच के अंदर बारह विकेट चटकाए थे, उनतालीस ओवर डाल के चार ओवर पूरे डालेंगे, थोड़ा सा बैटिंग से लास्ट में बैकअप देते हैं। एक अच्छी विकेट रहेगी, विकेट टेकिंग नेचर के वाले विकेट निकालते हैं। सबसे बड़ी बात लेफ्ट आर्म पेसर है, बॉल को अंदर की तरफ लाते हैं, स्पेशली दोस्तों राइट हैंडर्स के लिए। नीचे देखें दोस्तों उसामा में लेग स्पिनर है, ओवरऑल इनका स्टेट्स मिला है मुझे, और ओवरऑल छप्पन मैच के अंदर छियालीस विकेट हैं, सौ अठहत्तर ओवर डाल के सिर्फ जीएल के अंदर ट्राई करिएगा। स्मॉल लीग में थोड़ा सा रिस्क रहते हैं, उतना विकेट टेकिंग नहीं रहते। अहमद दनियाल का ओवरऑल स्टेट्स है, अहमद दनियाल ने कमाल की बॉलिंग कर रखी है पीएसएल के अंदर भी। ओवरऑल तेरह टी ट्वेंटी मैच के अंदर नौ विकेट इनके नाम है, पैंतालीस ओवर डाल के, तो इनको भी आप चाहो तो पिक कर सकते हो। दो सौ पंद्रह नंबर का इनका भी स्क्वाड है, ये चार प्लेयर शायद आपको खेलते हुए ना दिखें। तो दोस्तों आपके सामने परफॉर्मेंस है, आप देख सकते हो सीईपी का expected playing eleven with batting order लगभग आपको देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों इस मैच का टीम देखने से पहले मैं आपको बता दूं, मैच का फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा, तो अपने जल्दी से आके हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाना है। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट कमेंट में लिंक दिया हुआ है, क्लिक करके तुरंत टेलीग्राम से जुड़ जाएँ लास्ट मिनट अपडेट और फाइनल टीम के लिए। तो दोस्तों इस मैच का टीम क्या है, चलिए टीम देखते हैं।
दोस्तों बात कर लेते हैं टीम की। विकेट कीपिंग सेक्शन से मैं हसीबुल्लाह के साथ जा रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन दोस्तों मैंने अहमद शहजाद को अपनी टीम में रखा हुआ है, तैयब ताहिर मेरे पास हैं, यहाँ से अब्दुल्ला शफीक को लिया हुआ है, ऐसे मेरी टीम में एस मसूद हैं। ऑलराउंडर सेक्शन दोस्तों फ़हीम अशरफ के साथ मैं जा रहा हूँ, यहाँ से कासिम अकरम को मैंने अपनी टीम में लिखा रखा हुआ है, अमाद भट्ट मेरे पास हैं। बॉलिंग सेक्शन दोस्तों वहाब रियाज मेरी टीम में है, यासिर शाह मेरी टीम में और जुनैद खान को मैंने अपनी टीम में रखा हुआ है। कैप्टनसी दोस्तों मैंने फ़हीम अशरफ को दी हुई है, वाइस कैप्टन दोस्तों अमाद भट्ट हैं। दोनों प्लेयर ऐसे हैं जो नंबर पाँच छः के आसपास आके बैटिंग भी कर सकते हैं, प्लस दोनों तो लेके तीन से लेके चार ओवर की बॉलिंग भी कराएंगे, इसलिए दोनों मेरे सी बी सी हैं जो बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। यदि आप किसी बैट्समैन को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना चाहो तो इस मसूद बहुत अच्छे बल्लेबाज हैं, हालांकि लास्ट सीजन उतना अच्छा नहीं गया था, लेकिन फिर भी काफ़ी लोग करके जा रहे हैं, मतलब सबसे ज़्यादा लोगों ने इन्हीं को कैप्टन करा हुआ है। तो यदि आप सेफ खेलते हो तो आप इनको भी कैप्टन बना सकते हो। यदि आप बैटिंग से बनाना चाहो तो अहमद शहजाद बहुत अच्छे बैट्समैन है, last year top five run scorer के अंदर थे। और दूसरी बात दोस्तों तैयब ताहिर ने चार मैच में बहुत अच्छा परफॉर्म किया था, असद शफीक क्लास प्लेयर है। तो चारों जो बल्लेबाज हैं बैटिंग सेक्शन के ग्रैंड लीग में रोटेशन में कैप्टनसी के लिए बहुत अच्छे ऑप्शन है। विकेट बैटिंग के लिए अनुकूल हुआ तो अच्छा स्कोर करके जा सकते हैं। बाकी बॉलिंग से यासिर शाह को एक आध जीएल में वहाब रियाज को बॉल फर्स्ट ट्राई कर सकते हो। तो ये कुछ जीएल के सीबीसी थे। बाकी अभी के लिए यही टीम है, अभी के लिए मैं भी इसी टीम से कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर रहा हूँ, लेकिन दोस्तों फाइनल टीम नहीं है। आफ्टर टॉस इसमें थोड़ा बहुत अपडेट भी हो सकता है, तो जो भी इस मैच का फाइनल टीम होगा आफ्टर टॉस Telegram Channel पर दिया जाएगा। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में लिंक दिया हुआ है, क्लिक करके तुरंत टेलीग्राम से जुड़ जाएँ लास्ट मिनट अपडेट और फाइनल टीम के लिए। वीडियो पसंद आए हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कर दीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो वॉच करने के लिए दिल से धन्यवाद।